हाँ जी, तो आज बात होगी आपके सबसे ज्यादा डरावने वाले सब्जेक्ट की। हाँ, आपने थंबनेल पर देख लिया होगा, जी हाँ, law की। चिंता मत करो, इस सब्जेक्ट में आपको शायद परेशानी ज्यादा आ रही हो, लेकिन इस वीडियो के बाद मैं आपको वादा करता हूं, आप सच में ये बात मान के जाएंगे मेरी कि यार आपका जो समस्या था वो कम हो चुका है। मैंने हर टॉपिक की एनालिसिस करी, कितने मार्क्स का, कितना परसेंटेज का मार्क्स का आपका टॉपिक आता है, जिससे आपको हेल्प हो जाएगी अपना प्रिपरेशन एक नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए। पहले क्या होता था ना, cafoundation में जो law का सब्जेक्ट था वो बीसीआर वाला पोर्शन भी आता था 40 नंबर का, जो कि पूरे के पूरे law सब्जेक्ट को इजी पीजी लेमन स्क्वीजी काफी हद तक कर देता था। बट अब यहां पर law sir CA inter cafinal level तक का जा चुका है, बिकॉज यहां पर एकदम थ्योरी भरी पड़ी हुई है, आपको जो है बहुत अच्छे से प्रेजेंट करके आना पड़ेगा। बट चिंता मत करो, हर टॉपिक के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं कि कितने टॉपिक में से, कौन से टॉपिक में से कितने नंबर का आता है। तो अपना एक पेपर पेन निकाल लो, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को लाइक टारगेट रखेंगे 400, बिकॉज बहुत अच्छी बातें इस वीडियो में आपके तक मैं पहुंचाने वाला हूं और कुछ टिप्स भी शेयर करूंगा जिससे आपका इंप्रूवमेंट हो जाएगा law को ओवरऑल प्रिपेयर करने के लिए। तो वीडियो में शुरू करते हैं हम सारी बातें करना, और आप भी स्टार्ट कर दीजिए पेपर पेन पर लिखना। तो मैंने भी अपना आईपैड निकाल लिया है, सारी चीजें मैं लिख के लाया हूं। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सबसे पहले, भाई साहब अगर आपके दिमाग में ऐसा हो रहा ना कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तो बहुत बड़ा है सर, इसको मैं छोड़ के चले जाऊं क्या, तो बेटा एक काम कर, CA ही छोड़ दे। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तू छोड़ नहीं सकता। अब पहले तू थोड़ा सा रिस्क ले सकता था, लेकिन इस टॉपिक को तुझे प्रिपेयर करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, मतलब करना ही पड़ेगा, बिकॉज इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आएगा तेरी एग्जाम में 25 से 30 नंबर का, समझ रहा है? 25 to 30 percentage of total would be covered from Indian Contract Act. Sir इसमें से क्या क्या पूछा जाएगा बताओ ना, जल्दी जल्दी बताओ ना। एक कंसिडरेशन वाला टॉपिक मत छोड़ना। दूसरा ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वाला जो टॉपिक आता है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच किया तो क्या क्या होगा करके, वो वाला टॉपिक नहीं छोड़ना। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी और गारंटी, उसको नहीं छोड़ के जाना है। Other essential elements of valid contract को नहीं छोड़ के जाना है। एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी जो कि नया नया ऐड हुआ है तेरे कोर्स में, उसको तुझे छोड़ के नहीं जाना है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ओवरऑल बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी मैंने तेरे को टॉपिक्स लिखवा दी, इसको फटाफट लिख दे। टोटल 25 टू, uh, 25 टू 30 मार्क्स का ये तेरा टॉपिक आने वाला है। दूसरा सोगा, सोगा से होगा भाई, सोगा नहीं पता क्या होता है तो एक काम कर, पोगो जाके देख। सोगा बहुत इंपॉर्टेंट है। सोगा एक्ट जो है, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, तेरे एग्जाम में 15 से 20 नंबर का आने वाला है। इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक तू लिख सकता है। Transfer of ownership, delivery of goods वाला जो टॉपिक है उसको तेरे को अच्छे से प्रिपेयर करना है। सेकंड, कंडीशन एंड वारंटीज वाला जो पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट है उसको अच्छे से प्रिपेयर करना। और तीसरा, अनपेड सेलर के क्या क्या राइट्स होते हैं, अनपेड सेलर के क्या क्या राइट्स होते हैं उसको भी तुझे अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है। सोगा एक्ट तुझे 15 से 20 नंबर देकर जाएगा। इसके अलावा पार्टनरशिप एक्ट, सर वो भी करना पड़ेगा क्या? हाँ बेटा, पार्टनरशिप एक्ट भी करना पड़ेगा। पार्टनरशिप एक्ट में right, duty of partner, dissolution of firm और रिटायरमेंट वाला जो टॉपिक था उसको अच्छे से करना, उससे 15 से 20 नंबर में से ज्यादा पोर्शन आने वाला है। देख भाई, मैं कहीं पर भी ऐसा नहीं बोलना कि यही टॉपिक करना, मैं आपको बता रहा हूं आप एबीसी एनालिसिस फॉलो करो तो कौन कौन से टॉपिक पहले लेने हैं, मतलब किन किन टॉपिक्स पर आपको प्रायोरिटी देनी है, ठीक है सर। इसके बाद कंपनीज एक्ट, वो भी 15 से 20 नंबर का आएगा। सर ये सारे नंबर बढ़ क्यों गए बेटा? पहले बीसीआर था बताया तो वो हट चुका है, तो अब ज्यादा नंबर का प्रिपेयर करना पड़ेगा। कंपनीज एक्ट में doctrine of indoor management, doctrine of indoor management अच्छे से प्रिपेयर करना, types of share capital prepare करना, कॉर्पोरेट वेल वाला जो टॉपिक था उसको प्रिपेयर करना, इनकॉर्पोरेशन वाले टॉपिक को प्रिपेयर करना, कंपनीज एक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और लास्ट में तेरे को बता दूं, जो अभी अभी टॉपिक्स ऐड हुए हैं, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, उसको अच्छे से प्रिपेयर करके जाना पड़ेगा। इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो भी 4-5 नंबर का आने के चांसेस, उसको भी प्रिपेयर करना पड़ेगा। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट आएगा तेरे लिए 12 से 15 नंबर का, और एक रहा एलएलपी एक्ट जो कि 5 से 10 नंबर का आएगा। ओवरऑल ऐसा मैंने तेरे को पूरा एबीसी लिखा के दे दिया, बट द पॉइंट इज लिखने से नहीं होगा, इसको याद करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बार बार रिपीट वाली प्रोसेस अपनानी पड़ेगी। और हम तेरे को बता दूं, CA फाइनल में law चले गया है, CA इंटर में law जो है उसमें 30% एमसीक्यू आते हैं, बट मुबारक हो बेटा, तेरे लिए जो law है उसमें 100 मार्क्स का तेरे को लिख के जाना पड़ेगा। मतलब तू CA inter CA final level के ऊपर वाली प्रिपरेशन कर रहा है लगभग लगभग law में। तो यहाँ पर तेरे को ये सोचना पड़ेगा कि हो सकता है तेरा अकाउंट्स में 50 60 70 नंबर चले जाए, इकोनॉमिक्स में तू पास हो जाए और मैथ्स में भी 40-50 आ जाए, बट law, law अगर नहीं किया तो फेल हो जाना बहुत हद तक तेरा सिद्ध हो जाएगा। तो ये जो मैंने टॉपिक्स बताया इसको अच्छे से प्रिपेयर करने लग, सुबह सुबह उठकर इसको रट्टा मारने लग। रट्टा मारना पड़ेगा क्या सर समझ नहीं सकता बेटा, समझ के रट्टा मारने लग, बिकॉज एट द एंड तो रट्टा ही मारना पड़ेगा। और दूसरा एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसको तुझे लिख के देखना पड़ेगा, चैप्टर वाइज तेरे को लिख के देखना पड़ेगा। और यही हमारी जो 50-60 बैच, जो नई बैच लॉन्च हुई है ना, 50 डेज बैच जो लॉन्च हुई है हमारी, उसमें हम तेरे को करवाते हैं कि भाई साहब तू अच्छे से इसको लिख के देख लेगा तो तेरा प्रिपरेशन ओवरऑल अच्छे से सुधरने लगेगा। एक जो STUDENT थी उसके 89 मार्क्स आए थे law में, बिकॉज उसने हमारी बात शिद्दत से मानी थी। उसकी जो आंसर शीट होगी वो भी मैं अटैच कर दे रहा हूं यहाँ पर, उसको अच्छे से देख। और इसके बाद जो टॉपर की आंसर शीट होती है ना, वो भी हम इस बैच में डिस्कस करते हैं। तो तुझे जो सारी प्रॉब्लम आती है कि law में कैसे लिखूं, कैसे प्रिपेयर करूं, कैसे अपनी अंडरस्टैंडिंग को नेक्स्ट लेवल पर ले जाऊं, वो सारी प्रॉब्लम सिद्ध हो जाएगी यहाँ पर, मतलब कंप्लीट तेरी हो जाएगी। बट तुझे एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि तुझे बार बार यहाँ पर रिटर्न प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जो कि हमको तेरे को डेली टारगेट देकर हम करवा देंगे। बट लिक्विड डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उसको फटाफट चेकआउट कर ले, बिकॉज उसमें 100% रिफंड जो पॉलिसी है वो फर्स्ट 51 लर्नर्स के लिए हमने रखी है इस बार, उसको फटाफट अवेल कर ले ताकि तुझे हम एंट्री दे दें 5 AM क्लब में और दूसरे सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी। फटाफट आ जा, तेरी प्रैक्टिस तेरा वेट कर रही है, बिकॉज अगर प्रैक्टिस नहीं करेगा तो law हो सकता है तेरा सबसे बड़ा नाइटमेयर बन जाए, जो हम नहीं बनने देंगे। Okay done, bye bye, take care. ये सारे पॉइंट्स लिख ले, कमेंट सेक्शन में जा, तुझे कैसा लगा इस वीडियो को देखने के बाद एक बार बता, और तू CA कब बनने वाला है ये ये तय करेगा कि तू अभी law और दूसरे सब्जेक्ट्स को किस तरीके से मैनेज कर रहा है। Bye bye, take care, see you in the next video.